Jai Hind Doston, आप सबका आज की एडिटोरियल डिस्कशन एंड एनालिसिस की वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज है फ्राइडे और आज है 2nd September और आज दोस्तों हम तीन इश्यूज को डिस्कस करेंगे, दो हिंदू में से एक Indian Express में से। दोस्तों एक इशू हम डिस्कस करेंगे, एथिक्स से ओरिएंटेड है ये आर्टिकल जो आया था, इंटरव्यू के फॉर्म में आया था, क्वेश्चन आंसर्स के फॉर्म में आया था कि जो सिविल सर्वेंट्स है क्या उनका अधिकार है या उनका अधिकार नहीं है कि वो अपने विचार, अपने व्यूज प्रकट कर सकें, चाहे वो ट्विटर पे करें, चाहे वो फेसबुक पे करें, चाहे वो पब्लिकली कहीं पे भी करें। इसके बारे हम बातचीत करेंगे। फिर दोस्तों आज एक बहुत you know एक बहुत बड़ा दिन है दोस्तों, आज आईएनएस विक्रांत को कमीशन करा गया है। तो जर्नी क्या रही है आईएनएस विक्रांत की, इसके बारे Indian Express एक्सप्लेन में जो आर्टिकल आया है इसको हम डिस्कस करेंगे। पहले भी इसके बारे में बात कर चुके हैं। और एक आर्टिकल जो कि इंडियन सोसाइटी से रिलेटेड है, ये आर्टिकल हिंदू में आया है, जहां पे बात करी जा रही है जो जो कंडीशन ऑफ वुमेन है, जो स्टैट्स हैं, जो हमको ये दिखाते हैं कि जो वुमेन है हायर एजुकेशन में, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में, खास करके अगर साइंटिफिक कम्युनिटी में, वो इतने कम क्यों हैं। और क्वेश्चन ऑफ द डे जो होगा आपको towards the end of the video देखने को मिलेगा। <clears throat> Now question of the day का जो आंसर है, just for the sake of you know information and again जैसे मैं वीडियो शुरू करने से पहले रिपीट करता रहता हूँ, ये क्वेश्चन का आंसर आपने हमारे Telegram Group में पोस्ट करना है। ये एक फ्री ऑफ कॉस्ट initiative है। Telegram Group का नाम आपके सामने है, editorials with mains answer writing. To get access to this group please check the description box. You will, आप इस लिंक को क्लिक करेंगे तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के टुवर्ड्स रीडायरेक्ट करा जाएगा। अगर नहीं करा जाता तो आप कोई बात नहीं, घबराना नहीं है, आपने इस नंबर पे six two eight zero one double three one double seven, six two eight zero one double three one double seven, इस नंबर पे टेलीग्राम की ऐप से आप हमको मैसेज ड्रॉप करिए और हमारी टीम के द्वारा आपको ऐड किया जाएगा। As far as the best answer is concern, जो कल हमने क्वेश्चन पूछा था, तो देखिए बात क्या हो रही थी कि चाइना का जो फुटप्रिंट है साउथ पैसिफिक रीजन में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। ऑफकोर्स अब चाइना कल को कह सकता है कि भी अमेरिका का फुटप्रिंट, ऑस्ट्रेलिया का फुटप्रिंट इंडो पैसिफिक में बहुत बढ़ रहा है, कि आप क्वाड अलायंस बना रहे हैं, ऑकस बना रहे हैं, चाइना को कंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। और इस साल हमने काफ़ी न्यूज़ में भी पढ़ा कि जैसे सोलोमन आइलैंड्स की बात करें तो चाइना और सोलोमन आइलैंड्स के बीच में एक सीक्रेट सिक्योरिटी पैक्ट साइन करा गया था। अब ये जो चाइना का जो बढ़ता फुटप्रिंट है, इसमें चाइना की वल्नरेबिलिटी है या चाइना की ख्वाहिश है कि वो एक्चुअल में इंटरेस्टेड है इस रीजन में अपने फुटप्रिंट को बढ़ाने के लिए, कि वो कमजोरी है कुछ चाइना की? Because देखिए अक्सर हम देखते हैं कि जैसे चाइना की जो डेट ट्रैप डिप्लोमेसी है, चाइना के जो चेकर्ड डिप्लोमेसी अप्रोच है, वो देशों को अभी समझ नहीं आती, वो बाद में जाके जब उनको मार पड़ती है तब जाके समझ आती है। क्लासिक एग्जाम्पल हमारे सामने श्रीलंका है, पाकिस्तान है। तो अब इन देशों में काफ़ी देख रहे हैं कि चलो श्रीलंका में देखें बहुत बड़ा क्राइसिस आया है।
अब इसका डेफिनेटली जो कसूर है वो चाइना को दिया जाता है। अब चाइना को इस बात से घबराहट है कि भाई जो मेरे कारण जो सिविल अनरेस्ट इतना हो रहा है इन सारे देशों में, तो कैसे मैं अपना जो प्रेजेंस है इस रीजन में रेलिवेंट करके रख सकूं, अगर साउथ पैसिफिक रीजन की बात करें, बिकॉज इवन सोलोमन आइलैंड्स में भी बहुत सारे लोग जो हैं, खास करके सिविल सोसाइटी एक्टिविस्ट की बात करें, वो ज़्यादा खुश नहीं थे कि सोलोमन आइलैंड्स के प्रधानमंत्री ने चाइना के साथ ये सीक्रेट सिक्योरिटी पैक्ट साइन करा है। अब यहाँ पे आंसर वैशाली ने लिखा है, वैशाली वेरी वेल डन, काफी अच्छा आंसर है आपका। तो यहाँ पे पहली बात तो यहाँ पे ये मेंशन करते हैं कि देखिए ये जो एरिया है साउथ पैसिफिक, ये किसी ज़माने में आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू अमेरिका का यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फुटप्रिंट्स बहुत यू नो ह्यूज रहता था, यानी कि अमेरिका की प्रेजेंस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रहती थी, ठीक है। तो अभी रिसेंट पास्ट में क्या क्या हुआ है, चाहे हम माइक्रोनेशियन रीजन की बात करें, चाहे ईस्ट तिमोर है, किरिबती है, फिजी है, सोलोमन आइलैंड्स है, इन सब कंट्रीज़ के साथ क्या क्या चाइना के सिग्निफिकेंट पैक्ट्स या डील साइन करी गई है उनके बारे में उन्होंने बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली मेंशन करा है। वेरी वेल डन, क्योंकि आईआर में ना हम अक्सर साउथ पैसिफिक रीजन को ज़्यादा पढ़ते नहीं है, तो बहुत अच्छी बात मेरे को लगी वैशाली कि आपने काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली अपने आंसर में ये चीज़ें ऐड करी हैं। चाइना की वल्नरेबिलिटीज़ क्या है as far as the American expansion is concerned, as far as, तो चलो अमेरिका को इस बात का ज़्यादा टेंशन है कि चाइना एक्सपैंड कर रहा है, लेकिन चलो अब चाइना की वल्नरेबिलिटीज़ हैं कि अमेरिका का जो फुटप्रिंट है और अमेरिका की जो नज़दीकियां हैं ताइवान के साथ और अमेरिका का फुटप्रिंट जो इंडो पैसिफिक में बढ़ रहा है, तो उसको काउंटर करने के लिए चाइना अपना फुटप्रिंट साउथ पैसिफिक में बढ़ाना चाह रहा है। और चाइना के फुटप्रिंट के बढ़ते का, ये बढ़ने का इम्पैक्ट क्या रहेगा, तो चाहे वो हम डिप्लोमेटिक, इकोनॉमिक और कल्चरल लेंस से देखें, ठीक है, चाहे China getting entry ticket into these regions for surveillance activities, जैसे अभी रिसेंटली हमने हैम्बनटोटा पोर्ट में इसके बारे में हमने एक फ्यू मिनट्स में वीडियो भी डिस्कस किया था, जो युआन वैंग फाइव जो जहाज़ है, सैटेलाइट सर्वेलेंस जो शिप है, सो कॉल्ड स्पाई शिप, तो अगेन यहाँ पे कंसर्न आ जाता है कि अगर मैरिटाइम डोमेन में चाइना का अगर इतना प्रेजेंस बढ़ रहा है तो that is a concern for the countries and specially a country like India which wants to uphold the international order and the freedom of navigation in the seas. And अंत में यहाँ पे बात करी कि कंसर्न फॉर इंडियन बाकी देशों के लिए क्या है, और यहाँ पे कंक्लूजन उन्होंने बड़ा अच्छा दिया है, तो आप इस आंसर को पढ़ सकते हैं, इसको पिन कर दिया जाएगा along with the model answer. So very well done Vaishali. Now starting with the discussion, तो आज दोस्तों ये जो आर्टिकल हम पहला डिस्कस करेंगे, ये आर्टिकल एक क्यू एंड ए राउंड में करा गया है बिटवीन बी एन श्री कृष्ण, जो कि एक retired you know retired justice of the Supreme Court, और के सुजाता राव जो कि एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं। अब किस कंटेक्स्ट में बात करी जा रही है? बिल्किस बानो केस के बारे में हमने काफ़ी डिस्कस करा है, काफ़ी इसके बारे में हमने पढ़ा भी होगा न्यूज़पेपर में। अब बिल्किस बानो की सपोर्ट में देखिए बहुत हॉरिफिक इंसिडेंट हुआ था आज से यू नो उन्नीस साल बीस साल पहले की बात है, दो हज़ार दो की बात है, जो उनके और उनके फैमिली के अगेंस्ट इतना ज़्यादा जो अट्रॉसिटीज़ करी गई, <clears throat> उनका रेप करा गया, उनकी छोटी बेटी का भी रेप करा गया, कितने सारे लोग उनके परिवार में से थे उनको मार दिया गया। <clears throat> अभी रिसेंटली क्या था, रिसेंटली जिन लोगों ने ये अपराध करा था इनके अगेंस्ट, उन लोगों ने, उनमें से एक व्यक्ति थे जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका डाली थी कि भाई हमने काफ़ी समय अब यहाँ पे जेल में व्यतीत कर लिया और हमको रिमिशन दे दीजिए, हमको राहत दे दीजिए और हम अब वापस अपने घर जाना चाहते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चलो अब ये फैसला तो गुजरात की सरकार कर सकती है, <clears throat> ऑल्दो एक ब्रीफ बैकग्राउंड वैसे आपको दे रहा हूँ। वैसे बिल्किस बानो का केस हमने एडिटोरियल्स में भी डिस्कस करा है और इवन जो फ्यू मिनट्स अगर हम पॉलिटी की बात करें आयुष सर ने, उन्होंने भी डिस्कस करा है। तो चलो, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि बेशक इस केस की सुनवाई सारी की सारी जो है ट्रायल जो है महाराष्ट्र में हुआ था, लेकिन अंतिम एंड में आके फैसला रिमिशन आके रिमिशन की अगर हम बात करें तो वो तो गुजरात की सरकार डिसाइड करेगी। तो गुजरात की सरकार ने रिमिशन पॉलिसी के चलते, गुजरात की जो रिमिशन पॉलिसी है उसके चलते इन चौदह व्यक्ति को कहा कि ठीक है भैया आपको, हाँ आपकी जो सज़ा है कोई नहीं, अब हम आपको रिहा कर देते हैं। हालांकि इन सब ने उम्र कैद की सज़ा नहीं काटी थी ना। उम्र कैद मीन्स कि जब तक आप जीवित हैं तब तक आप सज़ा काट रहे हैं। उम्र कैद डजेंट मीन कि आप चौदह साल की सज़ा काट के आ रहे हैं, जो टेक्निकली जो बात आती है ना। अब हुआ क्या, अब हम क्यों बात कर रहे हैं, एक सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं जिनका नाम है स्मिता सबरवाल, तेलंगाना से हैं। उन्होंने ट्वीट किया ट्विटर पे और अपने पर्सनल अकाउंट से in support of Miss Bilkis Bano. उन्होंने कहा कि ये बहुत ट्रैजिक बात है कि गुजरात की सरकार का ये जो फैसला था उसको क्वेश्चन किया। अब इसके चलते कंट्रोवर्सी खड़ी होगी जहां पे ये सवाल उठाया गया कि स्मिता जी का ये बोलना ट्विटर पे, क्या ये उल्लंघन है central civil services conduct rules of 1964 का। अब आफ्टर ऑल एक यहां पे डिबेट शुरू हो गई है। वो डिबेट इस बात की है कि क्या आप देखिए सिविल सर्वेंट हैं, आप यूपीएससी एस्पिरेंट हैं, कल को आप सिविल सर्वेंट बनेंगे, हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, ऑफ कोर्स रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस भी आ जाते हैं, बिल्कुल एब्सोल्यूट तो कुछ भी नहीं होता। लेकिन अगर हम सिविल सर्वेंट्स भी बन जाते हैं या जो एग्जिस्टिंग सिविल सर्वेंट्स हैं, क्या उनके अपने जो पर्सनल व्यूज हैं, चाहे वो फेसबुक पे प्रकट करें, चाहे वो ट्विटर पे करें, चाहे वो किसी मर्जी मीडियम पे करें, क्या वो वैलिड नहीं है अपने उनके व्यूज प्रकट करना? आफ्टर ऑल हम एक आज़ाद देश हैं, स्वतंत्र देश हैं, तो स्वतंत्रता का असली टेस्ट क्या होता है कि भाई आपकी आज़ादी क्या है, आप कितना आज़ादी से बोल सकते हैं, कितना आज़ादी से सोच सकते हैं, of course without hurting the other person. तो चाहे आप आईएएस हैं, चाहे आप डॉक्टर हैं, चाहे आप कॉलेज स्टूडेंट हैं, जो भी हैं, तो आपकी आज़ादी तो यहाँ पे आती है। अब as a bureaucrat, as as a bureaucrat was she wrong? देखिए अब यहाँ पे जो हमारे देशवासी हैं उनका अधिकार बनता है कि सरकार की कोई योजना के साथ आप अग्री करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। अब उनका तो अधिकार है ट्वीट करने का, चाहे देखिए वो भी at the end at the end of the day जो सिविल सर्वेंट है वो भी एक आम इंसान है ना, वो भी समाज में से आए हैं। लेकिन हाँ, जब आप एक सरकारी ओहदे पे हैं, सरकारी सर्विस में अगर आप उस पद पे हैं, तो आपको कुछ डिसिप्लिनरी रूल्स, कुछ आपको अनुशासन यहाँ पे मेंटेन करना पड़ता है, जिसके चलते जो एक सिविल सर्वेंट है, now this prevents a government servant from becoming a member of a political organisation, या किसी आप अगर आप सिविल सर्वेंट होकर किसी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को सपोर्ट कर रहे हैं या उनको प्रमोट कर रहे हैं, या आप सिविल सर्वेंट होकर किसी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के एंटी कुछ ट्वीट कर रहे हैं, लिख रहे हैं, बोल रहे हैं, व्हाटएवर इट इज, वो बात आपको शोभा नहीं देता बीइंग अ सिविल सर्वेंट। चाहे आप आईएएस हैं, चाहे आप आईपीएस हैं, चाहे आप इंडियन डिफेंस अकाउंट सर्विसेज में, व्हाटएवर इट माइट बी। <coughs> अब ये जो प्रथा है कि भी हम क्रिटिसाइज नहीं कर सकते हैं सरकार को या सरकार की नीतियों को, ये अंग्रेज़ों के ज़माने से प्रथा चलते आ रही है ना। अब इसमें तो कोई शंका नहीं है कि ब्रिटिशर्स जो थे वो बहुत स्ट्रिक्ट थे कि भी हम जो कर रहे हैं वो जो कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। तो जैसे हम कहते हैं कि भी गांधी जी के तीन मंदिर थे, बुरा ना देखो, बुरा ना बोलो, you know बुरा ना सुनो। तो यानी कि अंग्रेज़ों का ये कहना था कि भी आप हम जो आप ब्यूरोक्रेट्स हैं, आप हमारे अंडर काम करते हैं, चाहे हम जितना मर्जी बुरा करें, जितना मर्जी बुरा you know हम हमारे हमारे द्वारा काम किया जा रहा है, आपने हमारे खिलाफ कुछ नहीं बोलना, आपका अधिकार नहीं है कि आप हमको क्रिटिसाइज कर सकें। तो आज के ज़माने में 2022 में भी क्या ये नॉर्म्स, क्या ये प्रथा को कंटिन्यू रखना सही है कि नहीं? अब यहाँ पे व्यूज़ ऑफ जुडिशरी की बात अगर हम देखें तो 2018 में केरल हाई कोर्ट ने यह कहा कि जस्ट because कि आप एक सिविल सर्वेंट हैं या सरकारी मुलाजिम हैं तो that doesn't mean कि आपका अधिकार नहीं कि आप अपने व्यूज़ को प्रकट ना कर सकें। एक स्वतंत्रता की अगर हम बात करें, अगर हम एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी की बात करें, हर एक इंस्टीट्यूशन जो है वो कुछ ना कुछ डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के साथ गवर्न किया जाता है। तो हेल्दी क्रिटिसिज्म, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने बार बार बोला है कि right to dissent is also a very essential part of your freedom of expression, a very essential part of democracy. आप एक हेल्दी वे में क्रिटिसाइज कर रहे हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है। आफ्टर ऑल देखिए, अब जब हम आंसर्स लिखते हैं, ये बात हम काफ़ी बार सुनते भी रहते हैं कि भाई अपने आंसर्स में हमने ज़्यादा एक्सट्रीम स्टैंड नहीं लेना, ठीक है। कहीं ना कहीं हमको शुरू से ही जब हम यूपीएससी की तैयारी करते हैं, हमारे जो टीचर्स हैं, हमारे जो सीनियर्स हैं, हमको इस बात की थोड़ी प्रिपरेशन कराते हैं कि जब भी आप अपना आंसर लिखें, जब भी आप कोई व्यूज़, चाहे कल को आप प्री क्लियर करके, मेंस क्लियर करके इंटरव्यू में भी जाते हैं, तो एक बैलेंस्ड <clears throat> अप्रोच के साथ आपने बातें बोलनी है और लिखनी है, एक्सट्रीम आपने स्टैंड नहीं लेना। तो हेल्दी क्रिटिसिज्म, कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म, तो कोई ऐसी बात नहीं है, वो कर सकते हैं। अब ये जो घटना हुई है बहुत दुर्भाग्य वाली घटना है, बहुत अनफॉर्चुनेट घटना है। अब डेफिनेटली बिल्किस बानो को जब ये, अब देखिए इस बात का एहसास होगा कि जिन लोगों ने उनकी फैमिली के अगेंस्ट इतना बड़ा अत्याचार किया था, आज वही लोग उनके मोहल्ले में फिर से वापस आ गए, तो उनके ऊपर क्या बीतेगी। अब ये जो जनरल बिलीफ है, क्योंकि आप आईएएस ऑफिसर हैं, क्योंकि आप आईपीएस ऑफिसर हैं, कि आपको सरकार के प्रति या सरकारी नीतियों के प्रति पब्लिक फोरम में नहीं बोलना चाहिए, ये जनरल बिलीफ क्यों है, ठीक है। And if at all they feel very strongly about something that is being done और एक्टेड अपॉन, then उसके बाद क्या होता है, अगर उनको कोई ऐसा फील होता है कि भी या उनके अगेंस्ट या कोई ऐसी बात है जो कि उनको बहुत डिस्टर्ब कर रही है, किसी आईएएस ऑफिसर को, किसी आईपीएस ऑफिसर को, किसी भी सिविल सर्वेंट को, तो एट द मोस्ट उनसे क्या एक्सपेक्टेशन करी जाती है कि भाई आप ये इशू को अपनी आईएएस एसोसिएशन में या आईपीएस एसोसिएशन में डिस्कस कर सकते हैं। अब जो बिल्किस का केस था, ये बहुत ज़्यादा देखिए, अब यहाँ पे बहुत ट्रैजिक इंसिडेंट हुआ था, ठीक है। अब इसमें तो देखिए सारी जो सीमाएं हैं, इंसानियत की बात बोलें, फेयरनेस की बात बोलें, सब सीमाएं पास हो गई थी इस केस में। तो अभी जो गैंग रेप था और जो एक छोटे बच्चे का जो you know murder करा गया था, ये बहुत हॉरिफिक क्राइम था।
अब अगर इसके अगेंस्ट अगर कोई व्यक्ति पर्सनल व्यू पॉइंट में या अगर कोई अफसर भी है अपने पर्सनल व्यू पॉइंट में बोलना भी चाह रहा है तो इसमें कोई गलत बात तो नहीं होनी चाहिए। अब धर्म क्या है सिविल सर्वेंट का? धर्म of the civil servant is कि भाई आपने, आप देखिए आपके लिए, आपके लिए गीता से ऊपर, गुरु ग्रंथ साहब से ऊपर, कुरान से ऊपर क्या है हमारा संविधान। जब आप एक सिविल सर्वेंट हैं तो आपने जो कॉन्स्टिट्यूशन प्रिंसिपल्स है उसको अपहोल्ड करना है, रूल ऑफ द लॉ को अपहोल्ड करना है। आपसे, यानी कि आप कानून से बड़े नहीं हैं, कोई भी कानून से बड़ा नहीं है, कानून सबसे बड़ा होता है। और यहाँ पे this would be very dangerous precedent, यानी कि अगर हम देखिए यहाँ पे अगर, अगर एक सिविल सर्वेंट अगर अपने व्यूज प्रकट कर रहा है तो यहाँ पे इस आर्टिकल में ये बात करी गई है कि अगर उसको रोका जाए कि अभी आप ट्विटर पे ट्वीट ना करिए क्योंकि आप सिविल सर्वेंट हैं, यहाँ पे डिसिप्लिनरी एक्शन आपके अगेंस्ट लिया जाएगा, तो किस तरह का प्रेसिडेंट हम सेट कर रहे हैं। अभी रिसेंटली क्या हुआ था, इवन आंध्र प्रदेश की सरकार ने भी आठ मर्डर कन्विक्ट्स को रिलीज किया था ऑन रिमिशन, डिस्पाइट उन्होंने पूरी you know चौदह साल की सजा जेल में नहीं काटी थी। नाउ अब यहां पे कुछ सवाल खड़े उठते हैं। पहली बात, अगर इस तरह से मर्डर्स होने लगे और रेप होने लगे और इस तरह से अगर एग्जीक्यूटिव एक्शन के जरिए ही लोगों को रिहा कर दिया जाएगा, चाहे उन्होंने बारह साल तेरह साल की सजा काटी है, तो कोर्ट्स का क्या फायदा? कोर्ट्स का कोई फायदा है? तो फिर आने वाले समय में तो फिर सरकारें ही डिसाइड कर ले, चाहे वो राज्य सरकार है, चाहे वो केंद्र सरकार है, चाहे वो रूलिंग पार्टी है, चाहे वो ओपोनेंट पार्टी है, ठीक है। तो फिर कोर्ट्स का तो कोई सिलसिला होना नहीं चाहिए, फिर इंसाफ लेने के लिए लोग कहां पे जाएंगे? अब <clears throat> जहां पे rules of central civil services conduct की बात आती है तो रूल नंबर नाइन क्या कहता है कि कोई government servant, no government servant shall make any statement और ओपिनियन जिसका जो नतीजा है, यानी कि कोई ऐसी स्टेटमेंट जो कि एंटी गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट की पॉलिसी के अगेंस्ट है, चाहे वो केंद्र सरकार है चाहे वो राज्य सरकार है, जिससे सरकारें भी बुरी छवि में पोर्ट्रे होती हैं, तो इस तरह की कोई स्टेटमेंट कोई गवर्नमेंट सिविल सर्वेंट नहीं पास कर सकता। अब सवाल ये आता है कि क्या ये उल्लंघन है आर्टिकल नाइनटीन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन? आप सिविल सर्वेंट हैं लेकिन आपके भी तो आर्टिकल्स हैं, आपके भी तो फंडामेंटल राइट्स हैं। आर्टिकल उन्नीस तो आपको भी उतना ही प्यारा होगा जितना हम किसी, किसी भी इंसान को हो। At the core of the heart आप समाज से आए हैं, आप समाज से ही उठ के आए हैं, आप आईएएस हो, आईपीएस हो, कोई भी सिविल सर्वेंट हो, हो तो आप इंसान हो, तो आप भारत के ही देशवासी। अब यहां पे जस्टिस बी एन श्रीकृष्ण के क्या व्यूज हैं? अब वो कहते हैं कि एक बार आपने सरकारी सेवाओं में जब आपने you know government service आपने में आ गए तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शन जो आपकी फंडामेंटल राइट्स पे होती है आपको गिव अप करनी पड़ती है, आपको कुछ you know बाउंडेशंस के अंदर कुछ ना कुछ ऑब्लिगेशंस के अंदर काम करना पड़ता है। But rules says that you can not criticise a policy judgement, but there is a very vague expression and needs which need to be very carefully scrutinised. अब यहां पे ये बात है कि जब आप इस तरह से अपराधियों को अगर खुलेआम छोड़ रहे हैं, रिहा कर रहे हैं, और यहां पे अगर एप्लीकेशन ऑफ माइंड एग्जीक्यूटिव के द्वारा भी नहीं करा जा रहा, तो क्या ये पॉलिसी है कि नहीं है? और अगर तो ये पॉलिसी है तो अगेन क्वेश्चन आता है कि इस पॉलिसी के अगेंस्ट किसी सिविल सर्वेंट का क्रिटिसाइज करना गलत बात है, और अगर ये पॉलिसी है ही नहीं तो फिर यहां पे अगर सिविल सर्वेंट क्रिटिसाइज कर रहा है तो उसमें गलत ही क्या है? ये क्वेश्चन हमारे सामने है। वायलेशन ऑफ आर्टिकल नाइनटीन की जहां तक बात आती है तो नहीं, ये जो रूल्स हैं ये आर्टिकल 19 को वायलेट नहीं करते, बिकॉज ये रूल्स हैं सिविल सर्वेंट्स के लिए, ये कानून नहीं है, लॉ नहीं है, ठीक है। Freedom of speech is given in the constitution but these are conduct rules कि आपने अपना व्यवहार किस तरह से रखना है, ठीक है। ये क्यों इंपोज करे जाते हैं? बिकॉज कुछ एक सर्टन डेकोरम कह लीजिए, एक अनुशासन कह लीजिए, आपको मेंटेन करके रखना होता है अगर आप एक सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन में है, सेंट्रल सरकारी ऑर्गेनाइजेशन में है। अब एक प्रोसेस होता है डिसीजन मेकिंग का, जहां पे ब्यूरोक्रेट्स भी इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। मुद्दे को एग्जामिन किया जाता है, उसके पॉजिटिव्स क्या है, नेगेटिव्स क्या है, मेरिट्स डीमेरिट्स क्या है, उसको स्टडी किया जाता है, इन्वेस्टिगेट किया जाता है। और उसके बाद एग्जीक्यूटिव एक्शन में जब हम एग्जीक्यूटिव की बात करते हैं, ब्यूरोक्रेसी भी बीच में आती है। असल में जो एग्जीक्यूटिव एक्शन है वो तो ब्यूरोक्रेसी ही इंप्लीमेंट करते हैं, पॉलिसी फॉर्मुलेशन हो या इंप्लीमेंटेशन हो। और ब्यूरोक्रेसी को मौका दिया जाता है कि भी आपके सामने जो प्रस्ताव रखा गया है, सरकारी नीति कोई रखी गई है, उसको आप एग्जामिन करिए, स्टडी करिए, कोई आपको उसमें कमी पेशी लगती है तो बताइए। और उनके जो ऑब्जेक्शंस हैं, जो भी उनको लगता है कि मेरिट्स या डीमेरिट्स हैं, खास करके डीमेरिट्स हैं, वो लिखित तौर पे वो दे सकते हैं, जो कि पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के पास पहुंचेंगे, चाहे वो चीफ मिनिस्टर हो, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, और फिर उनके साथ बैठ के बातचीत करके इसका हल निकाला जा सकता है। ये तो कायदे की बात आ जाती है। अब अगेन यहाँ पे मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन की बात आती है। ये मैटर करता है कि कोई सिविल सर्वेंट हिंदू में <clears throat> या Indian Express में या इंस्टाग्राम पे या ट्विटर पे कोई कमेंट करे या कोई आर्टिकल लिखे, तो ये मैटर नहीं करता कि आप कहां पे अपना एक्सप्रेशन को प्रकट कर रहे हैं। यानी कि जो मीडियम है, मीडियम ऑफ एक्सप्रेशन मैटर नहीं करता, ठीक है। अल्टीमेटली आपका फंडामेंटल राइट है जो which has to be reasonably restricted, यानी कि आप कोई बात बोल रहे हैं, कोई आपको पॉलिसी को क्रिटिसाइज करना है, आपको रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस में रह के आप क्रिटिसाइज कर सकते हैं। लेकिन जो रीजनेबल ऑफ रिस्ट्रिक्शन है वहां पे मीडियम नहीं आता कि आपने हिंदू में आर्टिकल लिखा है कि आपने इंस्टाग्राम पे पोस्ट डाली है, ठीक है। वी हैव सोशल मीडिया, और कोई भी कानून ऐसा नहीं कह सकता कि क्योंकि आप अगर आईएएस ऑफिसर है या आप फॉरेन सर्विसेज में हैं या आप ऑडिट अकाउंट सर्विसेज में कि आप ट्विटर को यूज नहीं कर सकते हैं, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है। बल्कि आज के टाइम में तो बल्कि जो मिनिस्टर्स हैं, सरकारी जो कर्मचारी हैं, बड़े बड़े सरकारी जो ऑफिसर्स हैं, जो बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो तो इंकरेज करते हैं अपने जूनियर्स को भी और बाकी सरकारी कर्मचारियों को भी कि आप ट्विटर पे आइए, जो सरकार की योजनाएं हैं ट्विटर के जरिए लोगों तक पहुंचाइए, लोगों की मदद करिए, लोग अपने ग्रीवेंसेस ट्विटर के हैंडल्स पे रेज कर सकते हैं। तो फिर यहां पे सिविल सर्वेंट्स को यहां पे बलि का बकरा क्यों बनाना? अगर उन्होंने, स्मिता जी ने कुछ ट्वीट करी भी है बात, तो उनको बलि का बकरा क्यों बनाना? एक डेमोक्रेसी, एक डेमोक्रेसी में हर किसी का अपना राइट होता है एक्सप्रेस करने का और राइट होता है डिसेंट करने का। सुप्रीम कोर्ट भी कह चुका है कि right to dissent is a very essential part of democracy. Now the same thing could be said for an IAS officer, he or she may have a right to dissent. Now इस पर्सपेक्टिव को समझते हैं। देखिए ट्रांसपेरेंसी, देखिए सोशल मीडिया के चलते, चलो सोशल मीडिया की बुराइयां कर लीजिए, अच्छाइयां कर लीजिए, वो अल-, अलग बात है, लेकिन इस बात को आप नहीं झुटला सकते हैं कि सोशल मीडिया के चलते यू नो ट्रांसपेरेंसी बहुत बढ़ गई है, अकाउंटेबिलिटी भी बहुत बढ़ गई है, ठीक है। हमको डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा between what is something that is going to hurt society, hurt the constitution and the rule of the law.
अब चलो, अब अगर हम इस पर्टिकुलर केस की बात करें, बिल्किस बानो वाले केस की बात करें, तो ये केंद्र सरकार के द्वारा डिसीजन नहीं था कि भाई आप कन्विक्ट्स को रिहा कर दीजिए, ठीक है। ये जो एक्शन था यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चलो ये रिमिशन की बात कर रहे हैं तो चलो बेशक इस केस का जो ट्रायल था महाराष्ट्र में हुआ था, लेकिन क्योंकि ये जो पूरा का पूरा इंसिडेंट था गुजरात में किया गया था, तो इस करके गुजरात की सरकार फैसला करे। Supreme Court you know threw the ball in the court of Gujarat government that you people decide whether you want to give remission to these people और नॉट, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या है, तो यहां पे चलो केंद्र सरकार की तो गलती नहीं है यहाँ पे, question is over the manner in which this has been done without application of mind. ये यहां पे एक सवाल खड़ा उठता है। <clears throat> फिर दोस्तों बात करेंगे हम आईएनएस विक्रांत के बारे। बहुत गर्व की बात है दोस्तों कि आज इसको कमीशन करा गया है। न्यूज़ में टीवी चैनल्स पे आ भी रही है, इमेजेस आ रही है, वीडियोस आ रहे हैं। मोदी जी इसको कमीशन करने के लिए, इनॉग्रेट करने के लिए वहाँ पे कोचिन पहुंचे हुए हैं, ठीक है ना। अब जो कमीशनिंग है हमारे हमारे और ये हमारे आत्मनिर्भर भारत प्रोग्राम के लिए, मेक इन इंडिया प्रोग्राम के लिए बहुत बड़ा बूस्ट है। हम पिछले दो तीन सालों से आत्मनिर्भर भारत के बारे काफ़ी बातें कर रहे हैं, डिफेंस इंडिजनाइजेशन के बारे बहुत बात कर रहे हैं कि चलो हमने अपने हमने अपनी इंडियन आर्मी हो, नेवी हो, एयरफोर्स हो, उनको हमने ऑब्सोलीट वेपन्स, ऑब्सोलीट हथियार नहीं यूज़ करने देने हैं, नए हथियारों की हमने उनको प्रोविजन करना है। लेकिन वो नए हथियार कितना अच्छा होगा कि हम यहाँ पे बनाएं, ये मिसाइल्स हो, चाहे वो जहाज़ हो, ठीक है, चाहे वो गन्स हो, क्यों ना वो यहाँ पे बनाई जाए, क्यों ना यहाँ पे डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को एक इम्पेटस मिले। तो ये बहुत गर्व की बात है कि हमारा पहला एयरक्राफ्ट कैरियर है और इंडिजिनसली डिजाइंड है, और ये बहुत स्ट्रेंथन करेगा हमारी नेवी को, खास करके अगर हम ब्लू वाटर नेवी की बात करें, बिकॉज हमारा एक सपना है, हमारा एक विजन है कि हम एक बहुत dominant naval maritime force, not when I talk about being dominant, doesn't mean the dominant, uh, you know, meaning which China holds, यानी कि चाइना की डोमिनेंस की तरह हम डोमिनेंट नहीं बनना चाहते हैं। हम एक ऐसी you know शक्तिशाली नेवल, अपनी नेवल नेवल फोर्स की बात करते हैं जिसका ग्लोबल रीच है, और हमारे में वो क्षमता भी है कि हम बाकी देशों की नेवीज को भी डेवलप कर सकते हैं। और जो हम बात बार बार करते हैं कि India being the net security provider in the Indo Pacific region, तो इंडियन ओशन हो, पैसिफिक ओशन हो, तो वहां पे हम अपना डोमिनेंस जो है, स्ट्रेंथ जो है, I would I would use the word strength rather than using the word dominance, strength ज्यादा वहां पे दिखा सकें। तो दोस्तों यहाँ पे इसके बारे कुछ you know पैरामीटर्स हैं, इसकी लेंथ की बात करें 262 मीटर्स इसकी लेंथ है, 62 मीटर्स इसकी विड्थ आ जाती है। अब अगर ये जब फुली ऑपरेशनल हो जाएगा तो ये क्षमता रखता है ये जो एयरक्राफ्ट कैरियर है कि चाहे इसमें मिग फाइटर्स हो, चाहे कमोव हेलीकॉप्टर्स हो, ठीक है, चाहे यूएस ओरिजिन हेलीकॉप्टर्स या एयरक्राफ्ट्स हो, या चाहे रशियन ओरिजिन हो, या वो यहाँ पे खुद के हमारे बनाए गए लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजास क्यों ना हो, कि ये भी इस पर you know ये भी इस पर माउंट किए जा सकते हैं, ठीक है। नाउ अब सिग्निफिकेंस की बात जहां पे करें तो देखिए हम भारत ने ज्वाइन करा है उन इलीट ग्रुप ऑफ नेशंस को। वो कौन से इलीट ग्रुप ऑफ नेशंस हैं? अमेरिका है, रशिया है, फ्रांस है, यूके है, चाइना है, जो कि केपेबल है और डिजाइन और कंस्ट्रक्ट करने के लिए अपने आप के एयरक्राफ्ट कैरियर्स को।
अब इसके चलते आईएनएस विक्रांत के चलते <clears throat> we are said to be the seventh largest among the carriers और carrier carrier classes in the world. Now अगर हम हिस्ट्री ऑफ विक्रांत की बात करें तो देखिए इसका जो जिसका जो नंबर अगर हम इसके तो आईएनएस विक्रांत जो है हमने यूके से खरीदा था, ठीक है। इसका इसका जो नाम था यूके वर्जन, इसका नाम क्या था, एचएमएस यानी कि हर मेजेस्टी शिप हरकुलिस, ठीक है। तो ये यूके ने 1957 तक कंस्ट्रक्ट किया था और this was purchased by India 1957। इसको कंप्लीटली हमारी नेवी में कमीशन करा गया था 1961 by the name of INS Vikrant only, ठीक है। नाउ अब अगर इसकी सिग्निफिकेंस की बात करें, जो हमने ब्रिटिशर से यानी कि जो हमने यूके से आईएनएस विक्रांत का जहाज लिया था, और इसका बहुत ज़्यादा हमने देखा रोल खास करके 1971 की लड़ाई में, इंडिया पाकिस्तान की जो 1971 की लड़ाई हुई थी which led to the liberation of Bangladesh, इस शिप को डीकमीशन करा गया। तो 1961 से लेकर 1997 तक ये जो जहाज था ये ऑपरेशनल था। 1997 में इसको डीकमीशन करा गया और अब over the next 15 years it was preserved as a museum ship. अब अगर हम विक्रांत की बात करें, विक्रांत का मतलब क्या है? विक्रांत का मतलब बहादुरता, ठीक है, बीइंग करेजियस। अब विक्रांत जो शब्द की हम बात करें, इसका जो ओरिजिन है ये काफी स्क्रिप्चर्स में आता है। अगर हम भगवत गीता की भी बात करें तो अगर जो पहला चैप्टर है भगवत गीता का, उसमें जो जो छठा श्लोक है वहां पे विक्रांत वर्ड का इस्तेमाल करा गया है। तो विक्रांत वर्ड का इस्तेमाल करा गया है बहादुरता को दर्शाने के लिए, जो कि पांडवों की जो आर्मी थी, पांडवों की जो जो सेना थी और पांडवों की सेना के जो सेनापति थे, उनकी बहादुरता को दर्शाने के लिए विक्रांत का वर्ड का वहां पे मेंशन करा गया है। तो देर बाय विक्रांत वहां से हम नाम रिड्यूस कर सकते हैं। अब इंडियन नेवी का क्या कहना है? इंडियन नेवी का कहना है कि ये जो इंडक्शन है आईएनएस विक्रांत का, ये हमारी जो क्षमता है, हमारी डिफेंस प्रिपेयर्डनेस है और जो हमारा जो बूस्ट है आत्मनिर्भर भारत का, उसको तो काफी स्ट्रेंथन करेगा करेगा, लेकिन ये जो जहाज है ये एक बहुत हम्बल ट्रिब्यूट है उन बहादुर फ्रीडम फाइटर्स के लिए, उन बहादुर सोल्जर्स के लिए, जवानों के लिए जिन्होंने अपनी जान का जान की बाजी लगा के बलिदान किया और 1971 की जो लड़ाई थी इंडिया पाकिस्तान में, उसमें उन्होंने मदद करी कि कैसे इंडिया जीत सके और बांग्लादेश आज़ाद हो सके। अब ये जो न्यूली कमीशन्ड आईएनएस विक्रांत है, इसमें जो मोटो है, इसका मोटो भी सेम है जो कि इसके प्रीडिसेसर यानी कि जो आईएनएस विक्रांत हमने यूके से लिया था, तो उसका मोटो क्या है? मोटो क्या है? जयमा सम युद्धि स्पृधा, यानी कि मैं उनसे लड़ाई करूंगा जो मेरे अगेंस्ट है, यानी कि आई कॉन्कर दोस्त और उनसे लड़ाई करके उनसे जीतूंगा जो कि मेरे अगेंस्ट लड़ाई कर रहे हैं। I conquer those who fight against me. और ये जो श्लोक है ये ऋग्वेद में दिया गया है। अब यहां पे इंडिजिनस डिजाइन और कंस्ट्रक्शन की जहां पे बात आती है, देखिए जो प्लान है इसको बनाने के लिए, इसका तो प्लानिंग का जो सिलसिला है, जब 1997 में इसको डीकमीशन करा गया तभी से इसकी बातचीत शुरू हो गई थी कि इसको हम यहीं पे भारत पे बनाएंगे, ठीक है। 2003 में 2003 में जो डिजाइन और कंस्ट्रक्शन था इस इंडिजिनस, तो अब इस बात को देख लीजिए लगभग 20 साल हो चुके हैं, ठीक है। तो design and construction of this indigenous aircraft carrier was sanctioned in January 2003।
Now that is the problem that इतने साल यहाँ पे लग जाते हैं इस तरह के प्रोजेक्ट्स को you know, पूरा कंप्लीशन करने के लिए, जो गेस्टेशन पीरियड है वो बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अब कोचिन शिपयार्ड एक पब्लिक सेक्टर जो शिप बिल्डिंग एंटिटी है under the ministry of shipping, उसको टास्क दिया गया था इस जहाज को बनाने के लिए, और ये पहला वॉरशिप कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट था फॉर कोचिन, अ, शिपयार्ड लिमिटेड। अब अगर हम यहाँ पे नेवल डिजाइन की बात करें तो यहाँ पे न्यू नेवल डिजाइन है। पहले क्या था, जो पुराना नेवल डिजाइन था आपको वो दिखा देता हूं। आप ये क्रॉस को देख रहे हैं, ये क्रॉस क्या है, सेंट जॉर्ज क्रॉस है। तो यहाँ पे यानी कि इंडिपेंडेंस के बाद यहाँ पे भारत का तिरंगा था, लेकिन इंडिपेंडेंस से पहले यहाँ पे यूके का फ्लैग होता था। और ये जो क्रॉस है ये कॉलोनियल लेगेसी को रिप्रेजेंट करता है। तो इट वाज हाई टाइम कि हम इस क्रॉस को अब अपने नेवल इंसाइन में ना रखें। यहाँ पे हमारा नेशनल एम्बलम आ जाता है। तो अब जो हमारा न्यू नेवल इंसाइन है यहाँ पे वो सेंट जॉर्ज का क्रॉस नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा तिरंगा है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ऑक्टेगोनल शेप है, ये ऑक्टेगोनल शेप यानी कि जो एट डायरेक्शंस की यहाँ पे बात करेगी, ऑक्टेगोनल यानी कि आठ की बात होती है, तो one two three four five six seven eight. तो ऑक्टेगोनल शेप क्या दर्शाता है? The multi directional and the multi dimensional capability of the Indian navy, ठीक है। और ये जो ट्विन गोल्डन बॉर्डर्स हम देख सकते हैं, ये जो ट्विन गोल्डन बॉर्डर्स हैं, ये इंस-, या ये कहां से लिए गए हैं? ये, ये लिए गए हैं said to be drawn in, uh, inspired from Chhatrapati Shivaji. ना अब इसके आ, इसके बाद क्या, चलो विक्रांत को हमने बिल्ड करा, अप्रॉक्सीमेटली जो उसका खर्चा था बीस हजार करोड़ का था, बहुत साल लगे, दो हज़ार तीन से इसको सैंक्शन करा गया था इस प्रोजेक्ट को। अब navy has said that around eighty to eighty five percent has been ploughed back into the Indian economy with complete indigenous construction. इसमें सबसे अच्छी बात क्या है जो हमारे आत्मनिर्भर भारत को जिसमें पुश मिला है कि इसको बनाने के लिए लगभग सेवेंटी सिक्स परसेंट जो कंटेंट था वो इंडिजिनस था, यानी कि यहीं से प्रोक्योर किया गया था, और लगभग तेरह से चौदह हजार लोगों को भी एम्प्लॉय करा गया था indirectly, apart from the two thousand, uh, Cochin shipyard limited के जो इंजीनियर्स थे, जो वर्कर्स थे, तेरह हजार और लोगों को भी एम्प्लॉय डायरेक्टली करा गया था। अब इसको ऑपरेशनलाइज करने से नेवी का ये कहना है कि जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं जो कि बाकी एडवांस देश फॉलो करते हैं as far as the aircraft carriers is concern, वो बेस्ट प्रैक्टिसेस हम भी फॉलो करेंगे। तो आने वाले समय में क्या एक और एयरक्राफ्ट कैरियर हम देख सकते हैं? बिल्कुल, इस यहाँ पे आईएनएस विशाल की बात करी गई है। तो जो अगला यानी कि जो इंड-, तो ये तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर होगा, लेकिन यहाँ पे बनाया गया दूसरा एयरक्राफ्ट कैरियर होगा। बिकॉज अगर हम बात करें तीसरे एयरक्राफ्ट कैरियर की, यानी कि एक हमारे पास जो है रशियन ओरिजिन का आईएनएस विक्रमादित्य है, इंडियन यानी कि इंडिजिनस आईएनएस विक्रांत है, और जो अगला जो इंडियन यानी कि जो इंडिजिनस हम एयरक्राफ्ट कैरियर बनाएंगे वो कौन सा होगा? वो आईएनएस विशाल होगा, ठीक है। चलिए सो दोस्तों जो लास्ट आर्टिकल है आज का वो हम यहाँ पे बात करेंगे academia research and the glass ceiling in India. किस कंटेक्स्ट में बात करें? बड़ी इंटरेस्टिंग बात इस आर्टिकल में हमारे सामने आई। जेंडर इश्यूज को लेकर हम काफी बातचीत करते रहते हैं, gender inequality, women empowerment, discrimination.
और ये जो बातचीत है हायर एजुकेशन में भी बहुत रेलेवेंट होती है। काफ़ी सारे आर्टिकल्स आते रहते हैं वुमेन एम्पावरमेंट को लेके, जेंडर इनइक्वालिटी को लेके। हमारे यहाँ पे जेंडर इनइक्वालिटी काफ़ी, जो अगर हम इंडेक्स की भी बात करें तो बहुत वाइड गैप है। हम बार बार बात करते हैं कि अगर फीमेल लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन को हम बढ़ाते हैं तो हम अपनी जीडीपी में भी बहुत ग्रोथ देख सकते हैं। और साथ में हमने इंक्लूसिव ग्रोथ की बात करनी है ना, हम ये नहीं चाहेंगे कि सिर्फ you know एक किसी सेक्टर में सिर्फ you know आदमी ही आगे हो, हम ये भी चाहेंगे कि औरतें भी बहुत आगे हों। ठीक है, आज के ज़माने में देखिए कोई भी एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, चाहे वो यूपीएससी का है, मैं बार बार कहता रहता हूँ, चाहे वो टेंथ क्लास के एग्जाम्स हैं, ट्वेल्थ क्लास के हैं, तो औरतें हमेशा सबसे आगे होती हैं। लेकिन औरतों को यहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ा है। एक इंसिडेंट यहाँ पे आर्टिकल में जो you know columnist ने जो पेश करा है, यहाँ पे बात करते हैं एक बहुत फेमस बायोकेमिस्ट के जिनका नाम है कमला सोनी जी। कमला सोनी जी 1933 की बात है, 1939 में ये पहली औरत बनी थी भारत में, और तब भारत आज़ाद नहीं हुआ था, जिन्होंने पीएचडी डिग्री हासिल करी थी। तो कमला सोनी जी अप्रोच करते हैं हमारे Nobel laureate sir CV Raman ji को कि जी मैंने फिजिक्स में रिसर्च करनी है आपकी गाइडेंस के अंदर, ठीक है, कि भाई मेरे को आप शिक्षा दीजिए, मेरे को आप पढ़ाइए, मेरे को फिजिक्स में रिसर्च करनी है। तो सीवी रमन जी ने, ठीक है, the great CV Raman ji ने उस वक्त उनकी इस रिक्वेस्ट को टर्न डाउन कर दिया और ये कहा कि देखिए आप एक लड़की हैं, आप एक औरत हैं, हो सकता है कि आप अगर अभी पढ़ाई की बात करें, कल को आपके जो पेरेंट्स हैं वो आपकी शादी करा दें, फिर आपको अपनी फैमिली का देखना पड़ेगा, ठीक है, इस करके शायद, बट अगेन you know यहाँ पे उन्होंने बोला कि because you're a women तो आप इस फील्ड में मत आइए। लेकिन उन्होंने सत्याग्रह किया उनके ऑफिस के बाहर, क्योंकि वो डायरेक्टर थे I Indian Indian Institute of Sciences के, उनके ऑफिस के बाहर उन्होंने सत्याग्रह किया और इवेंचुअली you know सत्याग्रह के बाद उनको एडमिट करा गया इस कोर्स में। कंडीशन क्या थी कि उनका जो काम है वो तब तक रिकॉग्नाइज नहीं करा जाएगा जब तक जो डायरेक्टर हैं यानी कि सर सीवी रमन जो हैं, जब तक वो सेटिस्फाई नहीं होंगे उनकी क्वालिटी ऑफ रिसर्च से। ऑल्सो उनको ये भी कहा गया कि देखिए आपकी जो मौजूदगी है इस इंस्टीट्यूशन में वो बाकी पुरुष कोलीग्स जो है आपके उनको डिस्ट्रैक्ट ना करे। नाउ अगर हम थोड़ी सी इंफॉर्मेशन यहाँ पे कमला सोनी जी के बारे में बात करें कि इंडियन बायोकेमिस्ट थे, 1939 में पहली भारतीय नारी बनते हैं जिनको रिसीव करते हैं पीएचडी इन साइंटिफिक डिसिप्लिन। और अगर हम बात करें तो कमला जी ने जो रिजेक्ट किया था सर सीवी रमन ने कि भी आप औरत हो, आप यहाँ पे नहीं पढ़ाई कर सकते हो, तो उन्होंने सत्याग्रह किया था एक साल के लिए। और उसके बाद जाके सीवी रमन ने कहा चलो कोई बात नहीं, आपको कुछ कंडीशंस पे, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस पे मैं एडमिशन देना हूँ, और वो कंडीशंस के बारे में अभी हमने पिछली स्लाइड में बात करी थी। अब जरा सोचिए इसके बारे। देखिए आज सौ, आज हम 75 इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस की हम बात कर रहे हैं, आने वाले 25 साल में हम hundred, hundred years of independence हम सेलिब्रेट करेंगे। अब ये जो घटना थी, ये घटना लगभग 90 साल पुरानी थी, तो आज हम कितना आगे आ गए हैं। देखिए हमको ये बात सोचनी बहुत ज़रूरी है that how far have we progressed in the last 100 years. क्या हम उतने मौके दे रहे हैं औरतों को? आज के ज़माने में देखिए औरतें आदमियों के साथ कंधे से कंधा मिला के you know काम कर रहे हैं, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर है चाहे वो सरकारी सेक्टर है, पर क्या ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ औरतों को मिल रही हैं कि ताकि वो एट पार आ सके with men in the academic institutions?
अब सरकारी इंसेंटिव्स की बात करें, सरकारी इनिशिएटिव्स की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट दो ऐसे सरकारी इनिशिएटिव्स हैं, इसको आप नोट कर लीजिएगा, बिकॉज अगर आपसे पूछा जाता है कि कौन से ऐसे इनिशिएटिव्स हैं सरकार के द्वारा जो कि औरतों को हायर एजुकेशन इन साइंस में यू नो इंकरेज करते हैं, तो एक तो गति आ जाता है, gender gender advancement for transforming institution. तो ये एक पायलट प्रोजेक्ट है under the department of science and technology जो कि फोकस करता है कि कैसे जेंडर इक्विटी जो है साइंस और टेक्नोलॉजी के एजुकेशन में भी प्रमोट की जा सके। फिर एक किरण स्कीम की यहाँ पे बात आती है, किरण यानी कि knowledge involvement in research advancement through nurturing. तो ये भी डीएसटी यानी कि department of science and technology के अंडर है और ये इंकरेज करते हैं औरतों को और वुमेन साइंटिस्ट को कि वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में रिसर्च कर सकें और पढ़ाई कर सकें और वो अपनी जो जॉब है या जो रिसर्च है उसको छोड़े ना, बेशक अगर उनकी शादी हो जाए या उनको कोई फैमिली प्रॉब्लम है या अगर उन्हें अपने बच्चों का देखभाल करना है, तो ऐसे इंसेंटिव यहाँ पे रखेंगे that they don't easily give up the work they are doing in this field. Now अगर हम यहाँ पे वुमेन एंड स्टेम की बात करें, साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स की हम बात करें, तो यूनेस्को का डेटा कुछ यहाँ पे हमारे सामने एक इंटरेस्टिंग फिगर शो करता है। देखिए अब यहाँ पे हमारे यहाँ पे काफ़ी औरतें हैं जो कि हायर एजुकेशन डिग्री प्राप्त करती हैं, लेकिन कितनी औरतें हैं जो कि रिसर्च फील्ड में जाती हैं? हमारे यहाँ पे लोएस्ट पोजीशन है, ओनली 14% फीमेल रिसर्चर्स हैं हमारी साइंटिफिक कम्युनिटी में, ठीक है। अब लेकिन जापान की बात करें, जापान में सिर्फ 16% है। नेदरलैंड्स की बात करें वहाँ पे 26% है। यूके और यूएसए की भी बात करें तो वहाँ पे भी आंकड़े काफ़ी कम हैं, 40% से नी-, नीचे हैं। इंटरेस्टिंगली अगर हम यहाँ पे बात तो यानी कि अगर 14% फीमेल रिसर्चर्स हैं तो 86% मेल रिसर्चर्स हैं। अब एक इंटरेस्टिंग फैक्ट हमारे सामने क्या आता है, साउथ अफ्रीका या इजिप्ट की बात करें, वहां पे 45% जो है फीमेल रिसर्चर्स हैं, यानी कि साउथ अफ्रीका और इजिप्ट में अगर जहां 55% मेल रिसर्चर्स हैं तो 45% फीमेल रिसर्चर्स हैं, तो पैरिटी काफी मतलब अच्छी बनी हुई है। क्यूबा में अगर हम बात करें 49% फीमेल रिसर्चर्स एंड 51% मेल रिसर्चर्स, तो बहुत ज्यादा जेंडर पैरिटी है। और interestingly, very interestingly, the highest number of female researchers वो कहां पे है? टुनिशिया में 55%, यानी कि टुनिशिया में मेल रिसर्चर्स कम है, फीमेल रिसर्चर्स ज्यादा है। अब कुछ कंसर्न्स की बात करें तो 43% ऑफ वुमेन वो कॉन्स्टिट्यूट करते हैं graduate population the science technology इस तरह के जो कोर्सेज हैं, which is one of the highest in the world. लेकिन अगर हम रिसर्च की फील्ड की बात करें तो यही 43% में से केवल 14% हैं जो कि रिसर्च की फील्ड में जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा चिंता का विषय हमारे सामने प्रकट होता है। अब एक रिपोर्ट जो पब्लिश करी गई थी recently, women occupy 20% of all professional positions. लेकिन अगर हम बात करें जो प्रेस्टीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं हमारे, आईआईटी मद्रास की बात करें, आईआईटी बॉम्बे की बात करें, तो आईआईटी मद्रास में केवल 10% ही हैं जो कि वुमेन प्रोफेसर्स हैं, यानी कि 31 आउट ऑफ 314 प्रोफेसर्स। और आईआईटी बॉम्बे में 25 आउट ऑफ 143 प्रोफेसर्स, यानी कि राउंड अबाउट 17-18% ऑफ वुमेन, ठीक है। अब लेकिन प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में जो रेशो है वो औरतों का ज्यादा बेटर रहता है।
फिर अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें, देखिए बहुत एक अच्छी बात यहाँ पे सामने आ रही है कि अगर हम नंबर ऑफ वुमेन की बात करें, सीनियर जो मैनेजमेंट पोजीशन है कॉर्पोरेट सेक्टर में, जो बड़ी बड़ी जो प्राइवेट कंपनीज हैं, इन्फोसिस है, टीसीएस है, पेप्सी की हम बात करें, ठीक है, वो 39% है और this is much higher than the global average. In fact अगर हम नंबर ऑफ वुमेन सीईओज की बात करें फॉर्च्यून 500 कंपनीज में, वो 15% है। और अगर ये ट्रेंड चलता रहा, अगर ये ट्रेंड इस तरीके से चलता रहा तो आने वाले कुछ 20 सालों में, 20-22 सालों में ये पैरिटी यहाँ पे बहुत बन जाएगी, ठीक है, काफी क्लोज पैरिटी बन जाएगी, यानी कि equal number of men and equal number of women in the senior management positions even in the corporate sector. Now अब हम कुछ ऑब्जर्वेशंस की बात करें। देखिए जो मैकेनिज्म ऑफ सिलेक्शन और प्रमोटिंग, प्रमो, प्रमोटिंग पर्सोनल होता है ना प्राइवेट सेक्टर में, कॉर्पोरेट सेक्टर में, ये मेरिट के ऊपर होता है। मार्केट डिसाइड करती है कि भी आप, अगर आप टैलेंटेड हैं, अगर आप कॉम्पिटेंट हैं, अगर आप उस वो क्षमता रखते हैं, अगर आप अच्छा काम कर रहे हैं, तो मार्केट आपको जरूर रिवॉर्ड करता है, ठीक है। ऐसे कोई फॉल्स आइडल्स की तरह यहाँ पे वर्शिप नहीं किया जाता। सरकारी डिपार्टमेंट से हमको पता है कि आप एक बार नौकरी में लग गए हैं, ठीक है, तो आप पूरी जिंदगी के लिए आप you know पक्के हैं, आपको निकाल नहीं कोई सकता, जैसे हम कहते हैं कि आप सरकारी दामाद बन गए हैं, ठीक है। तो अनलाइक इन द सरकारी sector, private sector rewards talent, है ना। तो ये बात तो बहुत वेल अंडरस्टूड है। औरतों की बात करें, चलो आज के टाइम पे पिछले दो ढाई सालों में अभी भी इनफैक्ट ये ट्रेंड हाइब्रिड वर्किंग का, वर्क फ्रॉम होम का अभी भी चल रहा है। पैंडेमिक के बाद वर्क फ्रॉम होम कल्चर का, को काफ़ी हमने बढ़ावा दिया। लेकिन अगर हम बात करें फ्लेक्सिबल वर्क टाइम की, ठीक है, या अगर आप you know अपने बच्चे का देखभाल करना चाहते हैं, आप अभी रिसेंटली मदर बने हैं तो आप कुछ समय के बाद सबैटिकल लेने के बाद अपने वर्क को रिज्यूम करना चाहते हैं, तो इस तरह की फ्लेक्सिबिलिटी जो है हम अपने कॉर्पोरेट सेक्टर में पिछले कुछ 20-25 सालों में देख रहे हैं। अभी तो चलो पिछले दो ढाई साल से तो कुछ ज़्यादा ही फ्लेक्सिबिलिटी आ गई, लेकिन इस तरह की जो सहूलतें हैं, फ्लेक्सिबिलिटी है, ये औरतों के लिए और आसानी क्रिएट करते हैं ताकि वो अपने काम पर भी फोकस कर सकें और अपने परिवार को भी टाइम दे सकें। तो इस तरह की जो फ्लेक्सिबिलिटी अगर हम हायर एजुकेशन में, खास करके साइंटिफिक एजुकेशन में, रिसर्च फील्ड में भी लेके आ सकें तो औरतों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो क्वेश्चन ऑफ द डे क्या बनता है? More than the government initiatives towards empowering women, gender equality requires a change in mindset of higher institutions of learning. Comment करिए इसको 250 वर्ड्स में और ये आंसर आप टेलीग्राम के ग्रुप में पोस्ट कर सकते हैं। कल 12 बजे तक पोस्ट करिए, जिसका बेस्ट आंसर होगा हम आपके साथ शेयर करेंगे। बाकी दोस्तों जाने से पहले क्विक इंफॉर्मेशन वो ये है कि यदि आप पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशंस का ऑप्शनल आपके पास है या आप इस ऑप्शनल में इंटरेस्ट रखते हैं और इस ऑप्शनल में कोचिंग के लिए तलाश कर रहे हैं, तो दोस्तों आप चाहें तो हमारे ऑफलाइन कोर्सेज में भी जुड़ सकते हैं, ऑनलाइन लाइव क्लासेस में भी जुड़ सकते हैं और प्री रिकॉर्डेड क्लासेस में भी जुड़ सकते हैं। तो प्रेरणा मैम यहाँ पे political science and international relations पढ़ाते हैं। प्रेरणा मैम के शॉर्ट्स आपने देखे होंगे, काफ़ी यूट्यूब पे पॉपुलर हैं उनके शॉर्ट्स। तो अगर आप हमारे साथ कोचिंग लेना चाहते हैं तो आपकी मर्जी है, offline, online, pre recorded classes, prices आपके सामने अवेलेबल हैं। और आप अगर इसके बारे में और असिस्टेंस चाहते हैं तो आप हमारे टोल फ्री नंबर 1800890304 3 पे कॉल करके इसके बारे और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं और आपको पूरी असिस्टेंस दी जाएगी। दोस्तों मैं आपसे इजाज़त लेता हूं और मिलूंगा आपको मैं कल और चर्चा के साथ। तो दोस्तों आप अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए और आंसर भी लिखते रहिए। Thank you so much. Jai Hind.